हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आई हो बहुत अच्छे होंगे और क्लासेस को एंजॉय कर रहे होंगे। आज हम लोग बहुत ही शानदार प्रश्नों को सॉल्व कर, करने वाले हैं। याद रखिएगा, बहुत सारे क्वेश्चन आपके पुराने रिपीटेड होंगे, कुछ आपके नए भी होंगे, लेकिन सारे लगभग लगभग आपके पढ़े हुए होंगे, बस उसकी शब्दावलियाँ चेंज होंगी, जिसको आपको ध्यान से समझना होगा और उत्तर देना होगा। ये सारे प्रश्न आयोग के पूछे हुए हैं और आगे भी पूछे जाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के क्लास की। और आज आपका पर्यावरण के सामुदायिक अंतःक्रिया से क्वेश्चन है। प्रश्न है, लाइकेन अभिव्यक्त करते हैं। लाइकेन किसको अभिव्यक्त करते हैं? पहला कह रहा है सहोपकारिता को, दूसरा कह रहा है सहभोजिता को, तीसरा कह रहा है एसेंशियलिज्म को और चौथा कह रहा है परजीविता को। इसका उत्तर तो मेरे सभी बच्चों को पता है, क्योंकि हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं कि लाइकेन का मतलब होता है शैवाल और प्लस कवक मिलके बनते हैं आपके लाइकेन, और ये दोनों सहोपकारिता में रहते हैं, साथ में साथ साथ काम करते हैं। शैवाल कवक को भोजन देता है, कवक शैवाल को आवास देता है और ये दोनों मिलकर के लाइकेन बनाते हैं। लाइकेन प्रदूषण का सूचक होता है और वो भी कैसे? वायु प्रदूषण का। और वायु प्रदूषण में किसका? सल्फर डाइऑक्साइड का। तो याद रखेंगे सहोपकारिता का संबंध है, ये दोनों एक दूसरे के साथ सहयोग करके अपने जीवन का निर्वाह करते हैं। अगला देखिए, क्लेब क्लेबसिएला, ये क्या है? कह रहा है कि जो आपका क्लेबसिएला है ये एक है क्या? नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है, परजीवी है, सहभोगी है या आपका परपोषी है? आपको बताना है क्लेबसिएला क्या है। क्लेबसिएला क्या है? फटाफट उत्तर दीजिएगा। हो सकता है आपके लिए ये जीवाणु नया हो, लेकिन याद रखिएगा ये आपका एक नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है। ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट बिल्कुल सही है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है क्लेबसिएला। काफ़ी महत्वपूर्ण है और नया भी होगा। अगला प्रश्न देखिए, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले नास्टाक एनाबीना जैसे नीले हरित शैवाल पाए जाते हैं। आपको बताना है कि जो नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने वाले नास्टाक हैं, एनाबीना है, ऐसे नीले हरे जो शैवाल हैं वो कहाँ पाए जाएंगे? पहला कह रहा है साइकस प्रभा, यहाँ पे प्रवाल जड़ है, प्रवाल, प्रवाल जड़ों में कह रहा है साइकस प्रवाल जड़ों में। दूसरा कह रहा है एंथोसिरोम के थैलेसम और आपका एजोला में, और चौथा कह रहा है धान के खेत में, और नेक्स्ट कह रहा है कि उपरोक्त सभी में। आपको बताना है कि कहाँ पे आपके एनाबीना और नास्टाक पाए जाएंगे, जो कि एक हरे नीले हरे शैवाल हैं। आपको इनका नाम बताना है, आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, लेकिन याद रखेंगे कॉमन सेंस का है।
आपका जो सत्य है वो क्या सही हो जाएगा बच्चा लोग? तो सभी सही हो जाएगा। साइकस और प्रवाल जड़ों में भी पाए जाते हैं, एंथोसिरोसिस के थैलस में भी पाए जाते हैं और एलो एजोला में भी पाए जाते हैं, साथ ही धान के खेतों में भी पाए जाते हैं। ये तीनों जगह पाए जाएंगे, इनको याद रखिएगा, आपके लिए नया होगा लेकिन ध्यान दीजिएगा। साइकस प्रवाल जड़ों में, एथोसिरोस के थैलस में और आपके एजोला में, साथ ही धान के खेत में, ये सभी जगह पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी आपके लिए थोड़ा सा हो सकता है घुमाव वाला हो, लेकिन बहुत ही आसान है, बिल्कुल कॉमन सेंस का है। कह रहा है पौधे और जानवरों के विभिन्न कार्बनिक अणुओं में जो रासायनिक बंध ऊर्जा उपस्थित है वह भौतिक वातावरण में मुक्त होते हैं कैसे? आपको बताना है पौधों में और जानवरों के विभिन्न कार्बनिक जो अणु में जो रासायनिक बंध ऊर्जा उपस्थित होता है वह भौतिक वातावरण में कैसे मुक्त होता है। पहला कह रहा है कोशिकीय अपघटन के द्वारा, दूसरा कह रहा है श्वसन के द्वारा, तीसरा कह रहा है ह्यूमस बनाना और अख मतलब खनिजीकरण द्वारा, और चौथा कह रहा है उपरोक्त सभी के द्वारा। बताएंगे आप। बहुत ही शानदार प्रश्न है और एकदम से कॉमन सेंस का है कि पौधों और जानवरों के विभिन्न कार्बनिक अणुओं में जो रासायनिक बंध ऊर्जा उपस्थित है वह भौतिक वातावरण में कैसे मुक्त होगा, तो ये सभी हो जाएगा। जब कोशिका का अपघटन होगा तब भी ऊर्जा मुक्त होगा, जब हम श्वसन करते हैं तब भी ऊर्जा का दहन करते हैं, और ह्यूमस बनाने में साथ ही खनिजीकरण के द्वारा भी आपकी ऊर्जा का जो है यूज होता है या ये मुक्त होते हैं। तो सारी बातें बिल्कुल सही हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन है जो सत्य है? पहला कह रहा है अपघटनकारी कभी की स्टोन प्रजाति नहीं हो सकते। क्या ये सत्य है कि जो अपघटन करते हैं वो कभी की स्टोन नहीं हो सकते? कोई एक ही सत्य है और आपको वही बताना है। थोड़ा बारीकी से ध्यान दीजिएगा तभी सही उत्तर बता पाएंगे, नहीं तो गलत करेंगे, मुझे पूरा यकीन है। दूसरा कह रहा है शाकाहारी सर्वथा की स्टोन प्रजाति होते हैं। तीसरा कह रहा है सर्वोच्च उपभोक्ता कभी कभी की स्टोन प्रजाति हो सकते हैं। और आपका आ, कह रहा है लास्ट, सर्वोच्च उपभोक्ता सामान्यतः कभी भी की स्टोन प्रजाति आ, नहीं हो सकते। आपके हिसाब से कौन सा है जो सही है? इन सब में जो सबसे सटीक है वो आपका सही उत्तर होगा और आपको वही बताना है। चलिए देखते हैं आप लोग क्या उत्तर देने वाले हैं इसका। सबसे जो सत्य है वो है आपका ऑप्शन नंबर टू, शाकाहारी सर्वथा की स्टोन प्रजाति होते हैं। यानी कि शाकाहारियों को हम की स्टोन प्रजाति कह सकते हैं, because अगर शाकाहारी नहीं होंगे तो घास बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, घास बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा तो हर तरफ घास ही घास होगा, और अगर शाकाहारी नहीं होंगे तो मांसाहारियों को भोजन नहीं मिलेगा तो फिर उनका विनाश भी हो जाएगा। तो मोस्टली शाकाहारियों को हम कह सकते हैं कि वो की स्टोन की तरह है, क्योंकि वो कड़ी के रूप में है और वो आधार प्रदान कर रहे हैं अपने से ऊपर वालों को भी और नीचे वाले को कंट्रोल कर रहे हैं।
पहला गलत है क्योंकि अपघटनकारी कभी कीस्टोन प्रजाति नहीं हो सकती, ये तो कोई बात नहीं है। चौथा भी सरासर गलत है कि सर्वोच्च उपभोक्ता सामान्यतया कभी भी कीस्टोन प्रजाति नहीं हो सकती, ये भी गलत हो गया आपका। ये भी गलत है कि सर्वोच्च उपभोक्ता कभी कभी कीस्टोन प्रजाति हो सकते हैं, ऐसा नहीं है, ये भी मोस्टली हो सकते हैं। जैसे शेर आपका कीस्टोन प्रजाति है, आपके जो कोरल हैं वो भी कीस्टोन प्रजाति हैं, तो ये भी आपके हो सकते हैं, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कभी-कभी कंडीशन रख रहा है इसलिए गलत हो गया आपका। पहला कह रहा नहीं होगा, लास्ट में भी कह रहा नहीं होगा, तो ये इसलिए गलत हो गया। यानी कि मोस्टली ये हो सकते हैं, शाकाहारी भी मोस्टली हो सकते हैं, मांसाहारी भी हो सकते हैं, बस वो अपनी भूमिका में क्या काम कर रहे हैं ये होगा। यानी कि चूँकि सब एक दूसरे को कंट्रोल करते हैं तो इसमें से आपका कोई भी हो सकता है, शाकाहारी भी हो सकता है, मांसाहारी भी हो सकता है, अपघटक भी हो सकता है। उसकी भूमिका कैसी है उस पारिस्थितिकी तंत्र में ये डिसाइड करेगा कि वो कीस्टोन है या कीस्टोन नहीं है। तो फिलहाल बहुत उलझा पुलझा सा ऑप्शन है इसमें, लेकिन आपका जो सबसे सही है वो है ऑप्शन नंबर आपका दो। तो आप लोग ज़्यादा मत विचार कीजिएगा, बस जैसे समझाया है ऐसे समझ लीजिएगा, क्योंकि ये ऑप्शन ही कुछ अजीब व गरीब है। अगला देखिए, सामान्य जीवाणु जिसमें नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्षमता होती है। सामान्यतः वो मतलब कौन से जीवाणु हैं जिनके अंदर नाइट्रोजन को स्थिरीकरण करने की क्षमता होती है। पहला कह रहा है स्ट्रेप्टोमाइसीज और नोकार्डिया, दूसरा कह रहा है पेनिसिलियम और एस्परजिलस, तीसरा कह रहा है नाइट्रोसोमोनास और नाइट्रोबैक्टर, और चौथा कह रहा है क्लोरोबियम और रोडोस्पाइरिलियम। आपके सामने है ऑप्शन, और इसमें से कोई एक ही ऑप्शन है जो बता रहा है कि नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कौन से जीवाणु करेंगे, और आपको वही उत्तर देना है। थोड़ा सा इसमें भी कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन आपका काम आसान हो सकता है। फिफ्टी फिफ्टी परसेंट में थोड़ा आप अटकेंगे, क्योंकि आपको पता है कि पहला तो होगा नहीं, ऐसे किसी भी जीवाणु के बारे में मैंने आपको नहीं पढ़ाया है। पेनिसिलियम भी आपका नहीं होता है, ये तो दो तो आपका हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है कि इसमें से नहीं होगा। अब आप तीसरे और चौथे में थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर सही है। नाइट्रोबैक्टर नहीं होता, एजेटोबैक्टर होता है, तो इसलिए आपका ये सब सही नहीं है। आपका केवल और केवल लास्ट सही है, क्लोरोबियम और रोडोस्पाइरिलियम, ये दोनों ही नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने की क्षमता रखते हैं। आगे देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन, अधिकतम प्रकाश संश्लेषण होता है। अधिकतम प्रकाश संश्लेषण कहाँ होता है? चलिए ये क्वेश्चन भी आपके लिए थोड़ा ट्रिकी है, देखते हैं क्या उत्तर देंगे आप लोग। पढ़ाया है मैंने, अगर कॉमन सेंस लगाएंगे और अच्छे से उत्तर देंगे तो बहुत आसानी से बता लेंगे।
पहला कह रहा है बृहद समुद्री शैवालों के द्वारा, दूसरा कह रहा है वृक्षों के द्वारा, तीसरा कह रहा है घास के द्वारा, चौथा कह रहा है डायटम और डायोनोफ्लेजिलेटस द्वारा। आपको बताना है कि कौन है जो सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन का उत्पादन करेंगे। प्रकाश संश्लेषण सबसे ज़्यादा कहाँ होगा? जहाँ सबसे ज़्यादा प्रकाश संश्लेषण होगा वहीं सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन होगा, वहीं सबसे ज़्यादा कार्बन का एब्जॉर्बेशन भी होगा। आपके सामने चार ऑप्शन है, चलिए देखते हैं आप लोग इसका क्या उत्तर देने वाले हैं। तो याद रखेंगे चलो क्या है जो सही हो जाएगा। सबसे ज़्यादा प्रकाश संश्लेषण कौन करते हैं? तो आपके डायटम करते हैं और डायनोफ्लैजिलेटस द्वारा किया जाता है। आप लोग सोच रहे होंगे कि समुद्र सबसे ज़्यादा होता है जिसमें बहुत ज़्यादा शैवाल पाए जाते हैं, और आपने देखा भी था कि जलीय क्षेत्र में सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन बनता है और सबसे ज़्यादा कार्बन एब्जॉर्ब भी होता है। लेकिन आपका जो चौथा ऑप्शन है, आपका पहला कह रहा है बृहद समुद्री शैवालों के द्वारा, यानी कि जो बड़े-बड़े समुद्र हैं उनके शैवालों के द्वारा। लेकिन आपका चौथा क्या कह रहा है? डायटम, यानी कि वो सारे तैरने वाले शैवाल जो कहीं भी पाए जाते हों, समुद्र में पाए जाते हों, खाड़ी में पाए जाते हों, झील में पाए जाते हों, नदी में पाए जाते हों, तालाब में पाए जाते हों, कहीं भी पाए जाते हों, वो डायटम का मतलब हो गया ओवरऑल शैवाल, पादप प्लवक जो कहीं भी धरती पे पाए जाते हो। तो इसलिए वहाँ पे सिर्फ समुद्र कह रहा और यहाँ पे डायटम करा, यानी कि शैवाल, यानी कि जो कहीं भी पाए जाएंगे। तो सबसे बड़ा एरिया कौन कवर करेगा? आपका चौथा नंबर जो है ये एकदम से सही हो जाएगा, डायटम और डायनोफ्लैजिलेटस। अगला देखिए, फसल के मैदानों में अनुक्रमण, खाद का उपयोग अच्छी पैदावार के लिए ह्यूमस को चलाने की प्रक्रिया प्राकृतिक रूप से मनुष्यों की सीधे हस्तक्षेप को प्रदर्शित करता है। कह रहा है फसल के मैदान में अनुकरण खाद का उपयोग, जो हम लोग खाद का यूज़ करते हैं, अच्छी पैदावार के लिए ह्यूमस को चलाने की प्रक्रिया प्राकृतिक रूप से मनुष्यों की सीधे हस्तक्षेप को प्रदर्शित करता है। हम जो खेतों में खाद का प्रयोग करते हैं ह्यूमस की मात्रा बढ़ाने के लिए, तो हम किस प्रक्रिया में हस्तक्षेप कर रहे हैं? पहला कह रहा है पोषण चक्र में कर रहे हैं, दूसरा कह रहा है खनिज चक्रण में कर रहे हैं, तीसरा कह रहा है पोषण, अच्छा पो, पहला पोषण चक्र है, तीसरा है पोषण चक्रण, और आपका लास्ट कह रहा है उपरोक्त सभी। अब आपको बताना है कि क्या है जो सही हो जाएगा। फसल के मैदान में जो हम खाद का उपयोग करते हैं जिससे हमें अच्छी पैदावार मिलती है और उसमें ह्यूमस का उपयोग होता है, तो आपको बताना है मनुष्य किसमें हस्तक्षेप कर रहा है ये करके। तो आपके हिसाब से क्या है जो सही हो जाएगा? थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, लेकिन ऐसे ही उल्टे सीधे सवाल भी आयोग के द्वारा पूछे गए हैं, इसलिए मैं आप लोगों के लिए वो सारे सवाल लेके आई हूँ जिसका उत्तर थोड़ा सा समझना मुश्किल होगा, लेकिन अगर विचार करेंगे तो आप आसानी से उत्तर दे सकते हैं। तो उपरोक्त सभी हो जाएगा।
पोषण चक्र को भी कहीं ना कहीं डिस्टर्ब करता है इंसान, खनिज चक्रण को भी डिस्टर्ब करता है और पोषण चक्रण को भी डिस्टर्ब करता है। तो ये आपका तीनों हो जाएंगे, उपरोक्त सभी हो जाएगा, याद रखेंगे सभी हो जाएंगे। अगर कोई दिक्कत होगा तो आप लोग बोलिएगा, मैं इसको फिर से आपको समझा दूंगी जो है नेक्स्ट क्लास में। अगला देखिए बच्चा लोग, पारिस्थितिकी तंत्र में स्वनियंत्रण होता है। पारिस्थितिकी तंत्र में जो नियंत्रण स्वतः होता है वो कैसे होता है? पहला कह रहा है जांच और संतुलन द्वारा, दूसरा कह रहा है शिकारी परभक्षी पारस्परिक क्रिया द्वारा, तीसरा कह रहा है ऊर्जा प्रवाह और सही खाद्य श्रृंखला द्वारा, और चौथा कह रहा है उपरोक्त सभी द्वारा। पारिस्थितिकी तंत्र स्वतः को कैसे नियंत्रित करती है आपको ये बताना है और ये आपके लिए काफ़ी शानदार प्रश्न है, कॉमन सेंस का है, सब कुछ आपका पड़ा हुआ है, बस शब्दावलियाँ अगर आप तोड़ना मरोड़ना और जोड़ना जान जाएंगे तो बहुत आसानी से उत्तर को प्राप्त कर लेंगे। तो याद रखेंगे ये सभी हैं, बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर फोर आपका एकदम से सही है। जांच और संतुलन यानी कि प्रकृति जो जांच करता है और जो संतुलित करता रहता है, कहीं बनाता है, कहीं बिगाड़ता है, कहीं तोड़ता है, कहीं जोड़ता है। शिकार जो होता है इससे भी संतुलित होता है, परभक्षी और शिकार जो आपस में परस्पर क्रिया करते हैं इससे भी संतुलित बनाया रहता है, यानी कि जो शिकारी है वो शाकाहारियों को खाएगा, जो पादप प्लवक हैं उन पर दूसरे जीव निर्भर होंगे, तो कहीं ना कहीं इससे पारिस्थितिकी तंत्र संतुलित बना रहता है। अगर इसमें से एक भी नहीं रहेगा तो असंतुलन आ जाएगा। तो निश्चित है आपका पहला भी है, दूसरा भी है, तीसरा भी सही है कि ऊर्जा का प्रवाह और सही खाद्य श्रृंखला जब बनी रहती है और प्रवाह बना रहता है तो इससे संतुलन या नियंत्रण बना रहता है। तो सारी बातें आपकी बिल्कुल सही हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, उच्च श्रेणी के उपभोक्ता ऊर्जा प्राप्त करते हैं। उच्च श्रेणी के जो उपभोक्ता होते हैं वो कैसे ऊर्जा प्राप्त करेंगे? पहला कह रहा है केवल प्राथमिक उपभोक्ता से, दूसरा कह रहा है केवल द्वितीयक उपभोक्ता से, तीसरा कह रहा है दोनों उपभोक्ता से, और चौथा कह रहा है प्राथमिक उपभोग उत्पादक से। देखिए प्राथमिक उत्पादक है, प्राथमिक उपभोक्ता है, द्वितीयक उपभोक्ता है, प्राथमिक और द्वितीयक दोनों उपभोक्ता हैं आपके सामने है ऑप्शन, और आपको देना है जवाब कि जो आपके सर्वोच्च उपभोक्ता होंगे उनको पोषण कहाँ से प्राप्त करेंगे, वो कहाँ से करेंगे। तो याद रखिएगा सर्वोच्च पे जो होते हैं वो आपके मांसाहारी भी हो सकते हैं और वो सर्वाहारी भी हो सकते हैं। तो अगर वो सर्वाहारी हैं तो निश्चित वो प्राथमिक और द्वितीयक दोनों से भी प्राप्त करेंगे। ऑप्शन नंबर थ्री आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, प्राथमिक और द्वितीयक दोनों से प्राप्त करेंगे। जो सर्वोच्च पे होगा वो मांस खाने वाले को भी खा सकता है और शाकाहारी को भी खा सकता है, या शाकाहारी को भी खाएगा और मांसाहारी को भी खाएगा। तो प्राथमिक उपभोक्ता में जो शाकाहारी होते हैं वो होते हैं, द्वितीयक उपभोक्ता में मांसाहारी होते हैं। तो शेर जो है वो बकरी को भी खा सकता है, भेड़ियों को भी खा सकता है। तो इस तरह से वो शाकाहारी मांसाहारी दोनों को खाएगा, यानी कि प्राथमिक और द्वितीयक दोनों को खा सकता है, तो वो सर्वोच्च हो गया। अगला देखिए, क्लास्ट्रीडियम नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है।
क्लास्ट्रीडियम है जो नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है, वायवीय स्थिति में करेगा या अवायवीय स्थिति में करेगा या सहजीवी स्थिति में करेगा या इनमें से कोई नहीं। आपके हिसाब से क्या सही है? क्लास्ट्रीडियम नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है, वायवीय स्थिति में, अवायवीय स्थिति में, सहजीवी स्थिति में या इनमें से कोई नहीं। आपके लिए शानदार प्रश्न है। चलिए देखते हैं आप लोग क्या उत्तर देने वाले हैं। तो याद रखेंगे बच्चा लोग किसमें करेगा? अवायवीय स्थिति में करेगा। ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में क्लास्ट्रीडियम नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है। याद रखिएगा अवायवीय स्थिति यानी कि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति। अगला क्वेश्चन देखिए, अधिपादप का अच्छा उदाहरण है। कौन है जो अधिपादप का अच्छा उदाहरण है? लाइकेंस और आर्किड है, लताएँ और कंठलताएँ हैं, पाद पादप प्लवक हैं या इनमें से कोई नहीं। आपके हिसाब से क्या है जो सही हो जाएगा? अधिपादप का अच्छा उदाहरण कौन सा है? तो जो याद रखेंगे कौन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही है। लाइकेन और आर्किड जो होते हैं ये अधिपादप के बहुत अच्छे उदाहरण हैं। आर्किड आपके पहाड़ी क्षेत्रों में पाए जाते हैं, खास करके अरुणाचल प्रदेश में, और आपका जो दार्जिलिंग वगैरह का क्षेत्र है यहाँ भी पाए जाते हैं। और लाइकेन आप सभी को पता है नग्न चट्टानों और ज़मीनों, पेड़ की छालों पे पाए जाते हैं। अनुक्रमण के अंतिम समुदाय को कहा जाता है। अनुक्रमण में आपने देखा था कई स्तर आते हैं, इसमें जो अंतिम समुदाय होगा उसे क्या कहेंगे? नवीन समुदाय कहेंगे, क्रमिक समुदाय कहेंगे, चरम समुदाय कहेंगे या कहेंगे इनमें से कोई नहीं। आपके सामने देखिए चार ऑप्शन हैं और आपके सामने क्वेश्चन भी है। अनुक्रमण के अंतिम समुदाय को हम क्या कहेंगे? नवीन कहेंगे, क्रमिक कहेंगे या चरम कहेंगे? तो याद रखेंगे कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका थ्री सही हो जाएगा। चरम समुदाय जो लास्ट में आएगा वही आपका अंतिम रूप से स्थापित हो जाएगा, तो ये चरम चरम हो जाएगा। नवीन मतलब जो शुरुआत का है, क्रमिक मतलब जो बीच में संघर्ष के दौरान है, और आपका चरम मतलब जो लास्ट में इस्टेब्लिश हो जाएगा। पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह होता है। पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह कैसा होता है? उच्च से नीचे, निचले ऊर्जा स्तर की ओर, दूसरा कह रहा है निचले से उच्च ऊर्जा स्तर की ओर, तीसरा कह रहा है भौतिक पर्यावरण से प्राथमिक उपभोक्ता की ओर, और चौथा कह रहा है इनमें से कोई नहीं। बताएँगे पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह होता है कैसा, और ये भी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और आपके हिसाब से क्या सही हो जाएगा आपको ये बताना है। तो याद रखेंगे जो सत्य है वो है आपका ऑप्शन नंबर दो, नीचे से उच्च ऊर्जा स्तर की ओर आपके पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह होता है, या कहिए नीचले पोषण स्तर से उच्च पोषण स्तर की ओर ऊर्जा का प्रवाह होता है। आप सभी को पता है कि पोषण स्तर बढ़ने के साथ साथ ऊर्जा का जो रेशियो है वो भी घटता चला जाता है दस प्रतिशत नियम के हिसाब से।
नाइट्रोजन यौगिकीकरण में परिवर्तन होता है, नाइट्रोजन यौगिकीकरण में परिवर्तन होता है नाइट्रोजन का अमोनिया में, नाइट्रोजन का नाइट्रेट में, नाइट्रोजन का अमीनो अम्ल में, या एक और दो दोनों। आपको मैंने बताया था नाइट्रोजन का जो यौगिकीकरण होता है, यानी कि वायुमंडल के नाइट्रोजन से मिट्टी में जीवाणुओं को धारण करने वाले नाइट्रोजन और फिर वहाँ से वायुमंडल में नाइट्रोजन जाने के पूरे प्रोसेस को मैंने आपको बताया था कि वो इस दरमियान जो नाइट्रोजन है वो कितनी बार परिवर्तित होगा और कौन-कौन सा रूप होगा। तो आपने देखा था नाइट्रोजन का अमोनियाकरण होता है तो नाइट्रोजन अमोनिया में परिवर्तित हो जाता है, फिर अमोनिया से उसका नाइट्रीकरण होता है तो वो नाइट्रेट में बदल जाता है, फिर नाइट्रेट से विनाइट्रीकरण होता है और फिर वो नाइट्रोजन में बदल जाता है। तो आपको ये सारे चक्र मैंने बताए थे, तो इस हिसाब से आपका पहला दूसरा दोनों सही है। नाइट्रोजन का अमोनिया, अमोनियाकरण, अमोनियाकरण से अमोनिया में, फिर अमोनिया से फिर नाइट्रीकरण और फिर वो नाइट्रेट में बदल जाता है और उसको प्लांट जो है उसको नाइट्रेट के रूप में ले लेते हैं। नाइट्रेट से फिर वो विनाइट्रीकरण हो गए, फिर से नाइट्रोजन में परिवर्तित होकर इन्वायरमेंट में पहुंच जाता है और ये पूरा चक्र सर्कल जो है वो पूरा हो जाता है। तो आपका पहला दूसरा बिल्कुल सही है। अगला देखिए, एक सूक्ष्म जीवी दूसरे सूक्ष्म जीवी को अपने आसपास उगने से रोकता है, जिसे कहते हैं। अगर कोई सूक्ष्म जीवी है और वो दूसरे सूक्ष्म जीवी को अपने आसपास नहीं उगने दे रहा, उसको रोक रहा है, तो ये क्या है? विरोध है, आदि सहयोग है, सहोपकारिता है या इमेसेलिज्म है। आपको बताना है कि अगर कोई सूक्ष्म जीव है और अपने पड़ोसी सूक्ष्म जीव को नहीं डेवलप करने दे रहा है या दूसरे सूक्ष्म जीव को नहीं डेवलप करने दे रहा है, तो ये क्या कहलाएगा? आसपास रोक रहा है उसको उगने से, तो ये हो जाएगा विरोध। ये क्या कर रहा है? विरोध कर रहा है, विरोधी है। याद रखेंगे ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका बिल्कुल सही है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से अस्पर्धा है। अस्पर्धा क्या होता है? जो कंपटीशन होता है वो क्या होता है? धनात्मक पारस्परिक क्रिया है कंपटीशन, या ऋणात्मक पारस्परिक क्रिया है कंपटीशन, या विरोध क्रिया है, या सहजीवन है। आपको बताना है कंपटीशन क्या है। अगर आप किसी से कंपटीशन कर रहे हैं, प्रतिस्पर्धा कर रहे हैं, तो ये धनात्मक है, ऋणात्मक है, विरोध है या सहजीवन है। तो याद रखेंगे कंपटीशन क्या होता है, ये ऋणात्मक होता है, क्योंकि आप अपने से दूसरे को पीछे करने का प्रयास करते हैं और पीछे करने के इस प्रयास को ही ऋणात्मक कहा जाता है, क्योंकि आप इस दरमियान अच्छी भावना में नहीं होते हैं, आप नेगेटिव थिंकिंग के साथ उसको पीछे करने का प्रयास कर रहे होते हैं, आपके अंदर जेलसी होती है और इस वजह से कैसा हो गया, निगेटिव हो गया, ऋणात्मक पारस्परिक क्रिया हो गई। अगला देखिए, जैविक समिति स्थापित होती है। आपकी जैविक मतलब जो जैविक होती हैं चीज़ें उन वो कहाँ कहाँ पाई जाएंगी। पहला कह रहा है उत्पादक व अपघटक के द्वारा, दूसरा कह रहा है आपका उपभोक्ता और अपघटक के द्वारा, तीसरा कह रहा है उत्पादक और उपभोक्ता के द्वारा, चौथा कह रहा है उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक के द्वारा। बताएंगे जो जैविक समिति या समुदाय होता है वो किसके द्वारा स्थापित होगा? अपघटक के द्वारा होगा या उत्पादक के द्वारा होगा या उपभोक्ता के द्वारा होगा या तीनों के द्वारा होगा। सारा ऑप्शन आपके सामने है और आप सभी को पता है कि जैविक समुदाय या जैविक समिति में आपकी तीनों चीज़ें आ जाएंगी। उत्पादक को भी माना जाता है जीवित है, उपभोक्ता को भी माना जाता है जीवन है और अपघटक में भी जीवन होता है। ये आपके पादप में आ जाएंगे, ये आपके बड़े जीव में आ जाएंगे और ये आपके सूक्ष्म जीवों में आ जाएंगे, यानी कि ये सभी जीव हैं, सब में जान है, तो ये सभी जैविक समुदाय हैं या समिति हैं। आज का सेकेंड लास्ट क्वेश्चन, पौधे, जंतुओं और सूक्ष्म जीवों के मध्य पारस्परिक संबंध आवश्यक होते हैं। पौधे, जंतुओं और सूक्ष्म जीवों के मध्य पारस्परिक संबंध आवश्यक होते हैं प्राकृतिक आपदा के लिए या खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल के लिए या ऊर्जा प्रवाह और खनिज चक्र के लिए या उपरोक्त सभी के लिए। उपरोक्त सभी का ऑप्शन तो आपको पता ही है। अब इधर के ऑप्शन देख लीजिए और उत्तर दे दीजिए कि आपके जो पौधे, जंतुओं और सूक्ष्म जीवों के मध्य पारस्परिक संबंध होता है, ये संबंध आवश्यक होता है किस लिए? प्राकृतिक आपदा के लिए, खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल के लिए या ऊर्जा प्रवाह और खनिज चक्र के लिए। तो आपके लिए कॉमन सेंस का है कि आपके जो पादप हैं, जंतु हैं, सूक्ष्म जीव हैं, इनके मध्य जो पारस्परिक संबंध है ये आवश्यक है सभी के लिए। ऊर्जा प्रवाह के लिए और खनिज के चक्रण के लिए तो होगा ही होगा हंड्रेड परसेंट। खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल के लिए भी होगा, क्योंकि अगर ये तीनों परस्पर वर्क नहीं करेंगे तो ना खाद्य श्रृंखला बनेगा, ना जाल बनेगा, ना ऊर्जा का प्रवाह होगा, ना खनिज का चक्रण होगा। तो निश्चित ही प्राकृतिक आपदा के लिए भी ये भी शामिल हो गया है। अब अगर आप इसे पॉजिटिव लेते हैं तो आप देखेंगे ये अगर परस्पर अच्छे से क्रिया करें तो प्रा, प्राकृतिक आपदा नहीं आएगी, लेकिन अगर इसमें हम डिसबैलेंस कर दें तो प्राकृतिक आपदा आनी ही आनी है। जैसे पौधों को काटना बहुत ज़्यादा बाढ़ भी लाता है, सूखा भी लाता है, भूमि का जो है अपक्षय भी होता है, अपरदन भी होता है, तो आपदा आ गई। अगर आप सूक्ष्म जीवों के साथ छेड़छाड़ करेंगे तो महामारी जैसे कोरोना जैसी समस्या आएगी, प्लेग आएगा, बहुत सारी बीमारियां आएंगी, तो निश्चित ही आपके सभी बातें सही हो जाएंगी। अगला देखिए, और ये आज का लास्ट क्वेश्चन है, समुद्र में कुल प्रकाश संश्लेषण में समुद्री पादपों का योगदान लगभग कितना है? कुल प्रकाश संश्लेषण में समुद्री पादपों का योगदान दस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत या नब्बे प्रतिशत। बताएंगे हम, चलो कितना योगदान आपके पादप प्लवक का होता है ऑक्सीजन उपलब्ध कराने में। इसका उत्तर तो सभी बच्चों को पता है because ये रिपीटेड है। आप सभी को पता है कि नब्बे प्रतिशत ऑक्सीजन हमें पादप प्लवकों के द्वारा प्राप्त होते हैं, इसलिए आपका नब्बे प्रतिशत बिल्कुल सही हो जाएगा।
उम्मीद है प्रश्न अच्छे लगे होंगे, कुछ नई चीज़ें भी जानने को मिली होंगी, दिमाग का थोड़ा एक्सरसाइज हुआ होगा आप लोगों की। तो अच्छे से पढ़ाई करते रहिए बच्चा लोग। क्वेश्चन सारे बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं, हर क्लास आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। सारे क्लास सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए बनाए जा रहे हैं, तो आप लोग मेहनत करें और जब भी टाइम मिले रिविज़न भी करें और क्लास में ज़रूर उपस्थित रहें। आप लोग की उपस्थिति अच्छी लगती है, ऊर्जा मिलता है, एनर्जी मिलती है। आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you so much.